वेलकम डेटा इंटर्पेटेशन इसके इस मौक टेस्ट में आप समों का स्वागत है मिशन SBI क्लर्क में उसके धर्थ उस सेरीज में ये एक अगली कड़ी है मैं चारता हूँ किस तरह के क्वेस्टेशन की आपकी टेक्टेस हो और आप मौक टेस्ट दे करके उसको जान सके 5 क्वेस्टेशन हैं 3 मिनट्स हैं मुझे पूरी उम्मीद है कि आप इसको सॉल्ब कर पाएंगे आप सौन करें फिर मैं इसे एकस्प्रेइन करूँगा 3 मिनट्स 5 क्वेस्टेशन साट मैं अमर गुमार सिंग अमर सर अन एकडमी पर भी हूँ जो एक फ्री लर्निंग एप है मैंने यहाँ पर ठेरों लिस्टन्स और कोर्सिस बनाये हैं जो बैंक, स्सी और रेलवे एक्जाम के लिए बहुत ही लावदायक हैं इनका लाव उठाने के लिए आप डाउनलोड करें अन एकडमी लर्निंग एप झाल झाल pengli आप श्री आप बह एक्डमी जो भी हैं झाल बहिति ह然 झाल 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 Once again welcome मुझे पूरी उमीद है कि आपने बहुत अच्छे से टेश्ट दिया होगा और सारे कुस्टिंस विदीन गिवन टाइम बनाये होगे क्योंकि आपने ठेश सारे कुस्टिंस रैसे बनाये है फिर भी आएए मैं बताता हूँ कि हाउँ कि हाउटो सारे बहले जो सर्वे हुआ वो जिन प्रोफेशनल्स के बीच हुआ वो ये ब्रांचिज वाले थे और टोटल त्वेफ़ तौजन फाइवंड़ पर्संस थे जो बाइप्रोफेशन या तो डॉक्टर थे इंजिनियर थे आर्किटेक्ट्स थे टीचर, लायर या डिजाइनर इन सिक्स प्रोफेशनल्स में बटे हुए 12,500 लोग का सर्वे हुआ जिनका पर्संटेस पाइट आयराम दिया हुआ है यानि आप बता सकते हैं कि डॉक्टर्स कितने थे 15 प्रसंट अगर हम निकाले हैं तो बता सकते हैं और जब प्रोफेशनल्स का नंबर निकल जाता है तो उनके अंदर मेल और फिमल कितने थे उनका रेश्यो दिया हुआ है यानि आप 3 to 2 के रेश्यो में बात ने डॉक्टर्स को तो पता चल जाएगा कि मेल डॉक्टर कितने थे और फिमल डॉक्टर कितने थे इस तरह से के लिए तो number का महर्चोही नहीं है, एक बात और है अगर सारे male professionals की बात होगी तब तो हमें फिर निकालना पड़ेगा, या सारे female professionals की बात होगी तब तो हमें निकालना पड़ेगा, ऐसा करते हैं, हम लोग जेस्ट percentage में number वहां लेते थे, जैसे मालने जी डॉक्टर्स 15% है सारे प्रोफेस्टर्स को 100 मानते हुए तो 15 डॉक्टर्स होते हैं और उन 15 डॉक्टर्स में से 3 male और 2 female जैनि 5 is equivalent to 15 1 means 3, 2 means 6 जैनि हम बोल सकते हैं कि 6% female doctors है उन 100 में से इन 15 में से में से ratio यह है इन 15 का 6% नहीं है 100 का 6% female doctors है और rest 9% male doctors है 100 में, 100 में, 100 में यह बड़े काम की चीज़ है क्यों नहीं इसको लिख दिया जाए अधर निकालना संबभ है data असान है फिलहाल तो सब असान देख रहा और सभे देख रहा देखिए आगे engineers engineers जो है engineers 17 है 5, 5 नहां के बोलते हैं just 20% 20% engineers हैं तो 3.4% 3.4% engineers हैं बागी 13.6% male engineers है female engineers है male engineers है 7, 4, 11 is equivalent to 22 1 means 2 यानि 8% female architects है और 14% male architects है total 22% है out of 100 हमने बात करें लेकि 25% 1, 4th teachers यानि 6 6% female है और बागी 18% male है lawyers 1, 3rd lawyers 1, 3rd यानि 4% female है और 8% male है total 12 है और 3, 5th या 60% जो बोली designers तो डिजाइन इस वी 6% और इधर वी 4% ये निकालने के बात कुष्चिन में कुछ नी आ जाता लेकिन यदि आपके पास टाइम कम है तो आप इनको अवाइड कर सकते हैं और जरुवत होने पर आप निकालेंगे 5 में से 4 questions आप आसानी से बना सकते हैं बिना ये निकाले हुए इसलिए अगर आप लास्ट में एक्जाम दे रहे हैं आपके पास 1.5 मिनट पाकी है तो ये values मत निकालेंगे सीधा question में आईए 5 में से 3 से लेके 4 questions तक आप solve कर पाएंगे तो ये समय और परिस्थितियों करता है ये values निकाले जाएं या नहीं निकाले जाएं आगे questions first question है what is the ratio of male designers and female lawyers together देखे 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 male designers and female lawyers together to the total number of engineers in the town number की जरुवत ही नहीं है male designers आईए male designers 4% है और female lawyers कितने हैं lawyers में female कितने हैं वह भी 4% है तो 4 plus 4% है is 2 total number of engineers in the town total number of engineers 117 है best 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 यानि की 8 is to 17 is the answer 8 is to 17 see the answer number निकालने की अवसत्य ही नहीं है ठीक है second number question the total number of male teachers and female doctors together is what percent of the total number of designers in the town ratio ही है ना इसे लिए या percentage भी ratio की फार्म में लिखना है तो जरुवत क्या है number का total number of male teachers and female doctors male teachers 18% and female doctors doctors 6% 18 plus 6 out of 100 ये कितना पर्षंट है ये कितना पार्थ है निकालते रहे है पार्थ है total number of designers total number of designers यहां देखते हैं 10 10 का ये कितना पार्थ है कितना पर्षंट है क्या हम इसे ऐसे ना कहेंगे क्या हम इसे 240 पर्षंट ना कहेंगे ये इस दाएंसर ठीक है आई third number question what is the difference between yes इसमें number का सवाल आया what is the difference between the total number of male professionals and that of female professionals in the town तो भी हम percentage में difference लेने के बार एक बार निकालेंगे number बार बार क्यूं निकालेंगे तो question है total number of male professionals total number of male professionals yes total number of male professionals और female professionals क्यों निकालेंगे कोई एक निकाल देते हैं difference है ना difference निकालने का जबरदस्त तरीका किसको count कर रहेंगे मैं बताता हूँ मैं बताता हूँ six and four ten percent हुआ और eight and twelve twenty thirty three point four percent हुआ सिर्फ female का number निकालने से 33.4 percent आप difference बोलते हैं कि fifty से ये कितना कम है sixteen point six तो thirty three point two percent is the difference this is the difference of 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 total one twelve thousand five hundred बस यही answer होगा अम लोग क्या करते हैं इसको करते हैं one twenty five percent of double zero यहाँ दे देते हैं percent of three three two zero hundred percent तो ये खुदी होता है hundred percent तो ये खुदी होता है और twenty five percent one fourth होता है one fourth का मतलब thirty two बोलेंगे अगर ये जो है ये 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 थर्टी टू बोलेंगे तो eight ठीक है one fourth ये one twenty five percent of thirty three था तो आप बोलेंगे eight hundred उसके बाद one twenty का मतलब thirty यानि आराम से बोलेंगे कि ये हुआ one twenty five percent और ये हुआ forty one hundred fifty forty one hundred fifty से रांस है बोलेंगे इस समझ में आया कि नहीं ठीक है इसके बाद next fourth number question fourth number question the number of female architects is what percent of that of male lawyers in the town तोरे, पूरे इस्ट्रार का हाएोँ Men एक है इसके बाद फिफस नब्गोर पुचिन what is the average number of male designers, architects, teachers and lawyers together in the town male, male, designers, architects, designers, four, architects, 14 teachers and lawyers, teachers 80, male, male, and lawyers, lawyers, 8 income की हमें average लेना है इसका income हमें average लेना है lawyers तो देखी कैसे लें हमें लिखता है कि ये है 32 40, 44, 11% 44 सम है ना इसलिए 11% of of, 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 of क्या? 11% of 12,500 11% आरा हम से जानते है 11 से मल्टिप्ला ही करना 10% तो ऐसे भी आपको पता है 12,50 और 125, 13,75 13,75 is the answer 13,75, C is the answer ठीक है? एक बहुत यहांसान डियाई था और ऐसे ही questions आने भी चाहिए हलाकि variety of questions की practice आपको करनी है मैं कराऊँगा अगे, आरा के यहांसाने थापको का वा ऩर्वे विस तुेए